Hello everyone, good afternoon to all of you and welcome to physical science pefi classes. Friends, जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर इंस्ट्रक्शन में कि doctor of philosophy PhD admission 2019-20 का जो इंटरव्यू का नोटिफिकेशन जो है LUCKNOW UNIVERSITY का जारी हो चुका है और इसमें टेंटेटिव डेट्स एंड timing दिया है। रिपोर्टिंग timing क्या रहेगा, आपका किस स्लॉट में इंटरव्यू है, स्लॉट वन में है कि टू में है, थ्री में है कि फोर में है, और तो और क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स जो है रिक्वायर्ड है during your interview, during your reporting time, ये सब सारी जानकारी आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से मिलेगा। सो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो I would like to request to all of you, please subscribe करना ना भूलें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए और साथ ही यदि वीडियो पसंद आता है तो लाइक बटन पर क्लिक कीजिए। फ्रेंड्स, यहाँ पर देख सकते हैं जनरल इंस्ट्रक्शंस में आपको दिया गया है, कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस हैं जिसमें से आपको मैं एक चीज़ बता देना चाहता हूँ कि जिस भी डिपार्टमेंट पे आपको इंटरव्यू है उस डिपार्टमेंट में आपको रिपोर्ट करना है। और तो और जो documents required at the time of interview, ये मेन चीज़ है जिसको आप देख सकते हैं यहाँ पर कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स जो कि रिक्वायर्ड हैं। यहाँ पर research proposal प्रेजेंटेशन आपको बना होना चाहिए, ओरिजिनल कॉपी भी होना चाहिए और इनका एक फ़ोटो स्टेट कॉपी भी होना चाहिए। तो research proposal या फिर presentation, then application form during the apply, आपने जब अप्लाई किया था उस टाइम पे वो अप्लीकेशन भी लेके जाना है साथ में, और साथ ही साथ एडमिट कार्ड भी लेके जाना है आपको, उसका भी एक जीरोक्स कॉपी लेके जाना है, all original marksheets and certificates. Friends, ये बहुत नेसेसरी है कि जितने भी आपके टेंथ से लेकर पीजी डिग्री तक नेट यदि क्वालिफाइड हैं, जेआरएफ हैं, सारे डिग्री के मार्कशीट जो हैं आपको लेके जाने हैं अलॉन्ग विथ सर्टिफिकेट्स और प्लस उसका एक कॉपी जीरोक्स। इसके बाद caste certificates for all OBC, SC, ST candidates और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स के लिए भी है, जिन्होंने यदि ईडब्ल्यूएस में अप्लाई किया था तो ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स के लिए भी सेम इंस्ट्रक्शन है कि आप फिनेंशियल ईयर 2021 का ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट बनवा कर ले जाएंगे during your interview reporting time. Next है certificate for sub category if applied for the same, यदि आपने सब कैटेगरी के लिए अप्लाइड किया तो उसको भी लेके जाना है। Then original photo ID, photo ID यानी कि आपने जब रिटन एग्ज़ाम दिया था, कॉमन एंट्रेंस टेस्ट एग्ज़ाम दिया था, ड्यूरिंग that time यदि आपने जो भी अपना आइडेंटिफिकेशन फ़ोटो आईडी लगाया था वही सेम फ़ोटो आईडी चाहिए along with one xerox copy. Friends, ये था आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स जो है ले जाने हैं, नेसेसरी हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इंटरव्यू डिटेल्स, इंटरव्यू डिटेल्स में लिखा गया है an interview viva voce when the candidates are required to discuss their research interest area through a presentation before the interview panel. The interview viva voce shall also consider the following aspects.
The candidates possesses the competence for the proposed research. The research work can be suitably undertaken at the University of Lucknow Public College. Then है next point, the proposed area of research can contribute to new or additional knowledge. देखिए फ्रेंड्स, जो भी आपका research proposal होगा या प्रेजेंटेशन होगा वो एक तरीके से न्यू नॉलेज को यदि कंट्रीब्यूट कर रहा है then it will be good. और ऐसे ऐसे प्रपोजल जो कि एक न्यू नॉलेज को जनरेट करे, वैसे आप प्रपोजल या फिर प्रेजेंटेशन देंगे तो वो काफ़ी इफ़ेक्टिव होगा। तो यहाँ और चलते हैं ओवरव्यू टाइमिंग। देखिए स्लॉट वाइज टाइमिंग दे रखा है, आपके नाम के आगे स्लॉट लिखा होगा तो स्लॉट वाइज आपको यहाँ पर क्या करना है, रिपोर्टिंग टाइम है और आपका इंटरव्यू टाइम कब स्टार्ट होगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर स्लॉट वन के भी जितने भी कैंडिडेट्स हैं उनका रिपोर्टिंग टाइम रहेगा एट थर्टी और इंटरव्यू टाइमिंग होगा नाइन ओ क्लॉक से टेन थर्टी ए एम तक, अर्ली इन the morning होगा। Then slot to में जितने भी कैंडिडेट्स हैं उनका रिपोर्टिंग टाइम होगा टेन थर्टी और इनका इंटरव्यू जो टाइमिंग होगा वो होगा इलेवन हंड्रेड आवर्स से ट्वेल्व थर्टी आवर्स तक। स्लॉट थ्री में जितने भी कैंडिडेट्स हैं यानी कि उनको रिपोर्टिंग टाइम होगा एक बजे और उनका इंटरव्यू जो टाइम होगा डेढ़ बजे से लेकर तीन बजे तक। इसी तरीके से स्लॉट फोर में भी देख सकते हैं जो टाइमिंग है reporting time three P M है और थ्री थर्टी से लेकर पाँच बजे तक आपका इंटरव्यू होगा। सो फ्रेंड्स, आप लोग यहाँ पर जो स्लॉट वाइज जो टाइमिंग दिया गया है please strict on those timing. यदि आपको उस टाइम पे आप अपीयर नहीं होते हैं then you will be discard from your interview exam. Next चलते हैं यूनिवर्सिटी ऑफ लखनऊ। यहाँ पर आप देख सकते हैं कैटेगरी वेरिफिकेशन जो आपका ओरिजिनल होगा और one set of photo copy of the followings यहाँ पर दिया गया है। आप देख सकते हैं कि application form, admit card, caste certificate, income certificates for all OBC, non creamy layer, S C S T and photo ID. यह जो है यह कंपलसरी है, मैंडेटरी है कि आपको ड्यूरिंग डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन आपको ये सारे डॉक्यूमेंट्स जो हैं दिखाने हैं। नेक्स्ट चलते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं पहला जो है एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री का है। यहाँ पर देख सकते हैं आप कि आपका डेट ऑफ इंटरव्यू है इंडियन हिस्ट्री का 27 सितंबर से स्टार्ट है और 28 को भी है एग्ज़ाम। करेक्शन 28 को नहीं है because यहाँ पर देखिए 26 सितंबर को भी है एंथ्रोपोलॉजी का। आपको मैं पीडीएफ अपने कमेंट बॉक्स में डाल दूंगा सो that आप लोग यहाँ से डाउनलोड करके अपना अपना इंटरव्यू टाइमिंग और स्लॉट वाइज देख सकते हैं। ये सारे सब्जेक्ट्स का यहाँ पर दे रखा फ्रेंड्स। और मैं तो अभी यही कहूँगा कि आप अपने प्रेजेंटेशन या फिर research proposal के, के लिए तैयारी कीजिए और बढ़िया इंटरव्यू दीजिए सो that finally आप लोग पीएचडी में इनरोल्ड हो सकें। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर भी सेम timing दिया है, reporting time, slot one, slot two, slot three, slot four. तो यहाँ से आप अपना अपना नाम देख सकते हैं। और बहुत सारे हमारे ऐसे फ्रेंड्स होंगे जिनका एडमिट कार्ड गुम हो चुका होगा, तो उनसे मैं यही कहूँगा कि आप लोग अपना अपना एप्लीकेशन नंबर या फिर एप्लीकेशन फॉर्म होगा उसको भी आप रख सकते हैं। और यदि एप्लीकेशन फॉर्म को एडमिट एडमिट कार्ड तो अब निकलेगा नहीं, क्योंकि अब यूनिवर्सिटी ने उस साइट को, पर्टिकुलर साइट को लॉक कर दिया है। तो आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म यदि आपके पास है then also you can appear in interview exam, but आप जाइए ज़रूर, और यदि जो होगा सो होगा ही। अब उसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ, because notification में जो क्लियरली मेंशन था कि आपको अपना application form along with admit card आपको अपने पास ही रखना है। During your interview exam it will be mandatory to for documents your for your documents verification. So friends, यहाँ से मैं कुछ नहीं कह सकता हूँ, और यदि हो सके तो आप ज़रूर जाइए और इंटरव्यू में अपीयर होइए। जो भी होगा, यदि उन्होंने डिस्क्वालीफाई करना है या फिर आपका डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई नहीं होता है, that that depends on them only, उसके लिए आप भी नहीं कुछ कर सकते हैं। So friends, all the best for your interview exam. Thanks for watching.